Hey guys welcome back to Discovering Nearby I am Sanket Kashyap और आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैसे आप एक हाई क्वालिटी वीडियो reels के लिए बना सकते हैं और एक हाई क्वालिटी रील अपलोड कर सकते हैं। सो बेसिकली टाइटल से वो आपने जज कर ही लिया। आजकल लोग मुझसे ज़्यादा कमेंट में सबसे ज़्यादा ये पूछते हैं कि हाई क्वालिटी reels कैसे बना दी जाए। तो मुझे एक चीज़ ज़रूर पता चला कि लोग जो आईफोन लिए घूम रहे हैं, वो यूट्यूब वीडियो से ज़्यादा reels बनाने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। तो आज मैं उसके बारे में ही बात करना चाहूँगा आपसे। तो बेसिकली इस वीडियो के दो पार्ट हैं, जिसमें मैं आपको बताऊँगा फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल कि आप कैसे हाई क्वालिटी शूट करोगे वीडियो को और उसके साथ सेकेंडली आप कैसे अपलोड कर सकते हैं। तो ये बेसिकली दो चीज़ें आज मैं आपको वीडियो में बताने जा रहा हूँ। और वैसे इसके अलावा जो तीसरी चीज़ रह जाती है, वो रह जाती है कि कैसे आप reels को एडिट कर सकते हैं। तो उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो आगे बनाऊँगा। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि अगली वीडियो में एडिटिंग से रिलेटेड। तो ये वीडियो जैसे मैंने आपको बता दिया है कि दो पार्ट्स में है, लेकिन अगर आपको शूटिंग से रिलेटेड वीडियो नहीं देखनी है तो आप डायरेक्ट इस टाइम पर स्किप कर सकते हैं जो नीचे आ रहा है, जहाँ से मैंने अपलोडिंग की सेटिंग्स बताई हैं, जिस जिस जो सेटिंग्स को चेंज करके आप इंस्टाग्राम पे हाई क्वालिटी वीडियो अपलोड कर सकते हैं तो आप सीधा उस वीडियो के उस पोर्शन में जा सकते हैं। लेकिन अगर आपको शूटिंग से रिलेटेड भी टिप्स देखनी है तो शुरू से आखिरी तक ध्यान से देखना। तो आज मैं बात करूँगा सबसे पहले कि कैसे आप शूट करेंगे और शूट करने के बाद कैसे आप हाई क्वालिटी अपलोड कर सकते हैं अगर आपको शूट और एडिट आता ही है। तो बेसिकली पाँच टिप्स है मैं आपको जो देना चाहूँगा, जो आपकी क्वालिटी इंप्रूव कर सकती है। और वीडियो की शुरुआत में आपको बता दूँ कि मुझे किसी ने भी स्पॉन्सर नहीं किया है, ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। और अगर आपको इस तरह की वीडियो देखना पसंद है तो इस चैनल को यार सब्सक्राइब करते जाओ ताकि मुझे पता चल जाए कि आप मेरी वीडियोस देखने में इंटरेस्टेड हो, और लाइक they देना ताकि मुझे पता जाए कि इस कैटेगरी में मुझे और वीडियोस बनानी चाहिए। तो सबसे पहले बात करता हूँ मैं पाँच टिप्स की जिससे आप एक अच्छी वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हो reels के लिए। तो उसमें फ़र्स्ट है शूट इन हायर रेजोल्यूशन। अब अगर आपके पास कोई लेटेस्ट आईफोन है like iPhone ten R, iPhone eight plus, iPhone eleven, iPhone twelve, thirteen वगैरह सब, उसके अंदर आपको जो हाईएस्ट रेजोल्यूशन मिलेगा that is four K sixty F P S. और फोर के सिक्सटी एफ पी एस बहुत ही बढ़िया रेजोल्यूशन है। एक तो ये बड़ा है और इसके साथ साथ आपको सबसे बड़ा बेनिफिट ये मिलता है कि आप 50% स्लो कर सकते हो अपने एडिटर में जाके, तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है। वो एडिटिंग में भी आपको समझा दूँगा मैं कि कैसे स्लो करते हैं, लेकिन फिलहाल के लिए आप ये चीज़ मान सकते हैं कि सिक्सटी एफ पी एस में अगर आप करोगे, एक तो फ्लूइड लेगा और सेकेंडली अगर आप चाहें तो आप जाके उसे स्लो भी कर सकते हैं। अगर आपको स्लो मोशन की बहुत ज़्यादा नीड है, अगर आपको बहुत ज़्यादा स्लो मोशन चाहिए, तो मैं आपको प्रेफर करूंगा कि आप H D one twenty F P S में शूट करें वीडियो को, टू फोर्टी एफ पी एस में शूट ना करें, क्योंकि आईफोन में टू फोर्टी का भी एक ऑप्शन दिया हुआ है, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग आप वन ट्वेंटी में करें, क्योंकि टू फोर्टी पर जो वीडियो की क्वालिटी गिर जाती है, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। तो सबसे पहले इस हायर रेजोल्यूशन पे ही आप शूट करें, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। दूसरी चीज़, आप कोई भी वीडियो बनाएं, चाहे अपनी वीडियो बनाएं या किसी और की वीडियो बनाएं, तो मैं आपको एक ही सजेशन दूंगा कि आप मेन लेंस से बनाएं, मतलब अपने पिछले लेंस से वीडियो बनाएं, फ्रंट लेंस से वीडियो या फ्रंट कैमरा से वीडियो ना बनाएं, क्योंकि कोई भी स्मार्टफोन है आपके पास, चाहे आईफोन है, इवन कोई एंड्रॉयड फोन है, तो बेसिकली उनका जो पिछला कैमरा होता है, मतलब जो मेन कैमरा होता है, वो काफ़ी अच्छा होता है as compare to front camera. तो ये भी एक बहुत बड़ी चीज़ है जो आपको ध्यान रखनी है, क्योंकि अगर reels बना रहे हो, सपोज आप सेल्फी शॉट भी ले रहे हो, तो लोग क्या करते हैं कि फ्रंट कैमरा पे स्विच कर लेते हैं, जिससे उन्हें फिर बाद में फील होता है कि इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है। तो आप रियर कैमरे से वीडियो बनाए, मतलब अपने पिछले कैमरे से वीडियो बनाए। अब उसके लिए आपको थोड़ा फ्रेमिंग पहले सेट करनी पड़ेगी, या आप एक मिरर रख सकते हैं, कुछ भी करके मतलब आप देख सकते हैं, आप उस तरीके शूट करें। लेकिन मेरा मानना यही है कि आप कोशिश करें कि पिछले कैमरे से ही वीडियो बनाएं। तीसरी चीज जिसका आपको ध्यान रखना है, दैट इज आपको अपनी ग्रिड लाइंस को ऑन कर लेना है। अब ये ग्रिड लाइंस का सबसे बड़ा फायदा ये होता है कि ये आपकी जो लेवल है, आपकी वीडियो का लेवल है, उसको बिल्कुल ठीक रखता है। आपको पता चल जाए कि आप कोई टेढ़ी मेढ़ी वीडियो नहीं ले रहे हैं। वैसे तो बिना ग्रिड लाइन के भी आप सीधी शूट कर सकते हैं, लेकिन कई बार आपको समझ नहीं आता कि आप वीडियो टेढ़ी लग रही है ये सब, तो आपकी लेवल वीडियो करने में आपको बहुत मदद करेगा और आपको एक फ्रेमिंग देने में, एक अच्छा शॉट देने के अंदर ये बहुत ज्यादा हेल्पफुल है। अगर आप reels बनाने में इंटरेस्टेड हैं तो ये बहुत ही बढ़िया चीज है। चौथी चीज जो आपको ध्यान में रखनी है, दैट इज कि आपको कोई भी फिल्टर यूज नहीं करना है। अगर आपको बॉटम में जो फिल्टर्स मिलते हैं, जो एक ऑटो है इसके अंदर आईफोन के अंदर, मतलब ऑटोमेटिक जो है, उसको आपको यूज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर आप उसे यूज़ करोगे तो कहीं ना कहीं आपकी वीडियो की क्वालिटी को घेर देता है, जो कि बाद में जब आप अपलोड करोगे तो और डिग्रेड हो जाती है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि आपको कोई भी फिल्टर यूज़ नहीं करना है जो बॉटम में दिए हुए हैं। आपको जो नेचुरल वीडियो है उसको किसी एडिटर में जाके आप एडिट जरूर कर सकते हैं बाद में, लेकिन नीचे दिए हुए फिल्टर से पहले लगा के शूट ना करें, वो आपकी क्वालिटी डिग्रेड कर ही देंगे। और एक लास्ट चीज जो एक एडिशनल टिप लगा लीजिए कि अगर आपके पास कोई कैमरा लेंस है, सपोज अगर आपके पास लेटेस्ट आईफोन है लाइक iPhone 11, iPhone 12 और iPhone 13, तो मैं चाहूंगा कि आप reels को अपने वाइड एंगल, अगर आप आउटडोर में या कहीं पे भी reels बना रहे हैं बढ़िया सी, तो आप उसको अल्ट्रा वाइड एंगल पे शूट करें, क्योंकि हम जब भी कोई वीडियो ऐसे शूट करते हैं तो हमें बड़ा फ्रेम मिलता है, लेकिन जैसे हम ऐसे करते हैं तो फ्रेम बहुत छोटा हो जाता है, जिसकी वजह से एक फ्रेमिंग बहुत ज्यादा टाइट हो जाती है। लेकिन अगर आप वाइड एंगल से कोई भी वीडियो शूट करेंगे तो आप ये नोटिस करेंगे कि वो दिखने में बहुत ज्यादा बढ़िया लगती है। अगर उसका एक डेमो आपको दिखाता हूँ। बाकी ये पर्सनल प्रेफरेंस है, ऐसा नहीं है कि हर किसी को ही एक अल्ट्रा वाइड लुक की पसंद होगी वीडियो, लेकिन अल्ट्रा वाइड से बहुत ज़्यादा फर्क मिलता है, लोगों को देखने के लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलती है और वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा प्रोफेशनल लगता है मेरे अकॉर्डिंग। तो ये है पांच टिप्स जो मैं आपको देता हूँ जिससे आप हाई क्वालिटी reels शूट कर सकते हो। अब उसके बाद जो दूसरी सेटिंग आती है कि कैसे आप हाई क्वालिटी अपलोड कर सकते हो, तो उसमें सबसे पहले आप सेटिंग्स में जाएं। सेटिंग्स में जाकर आपको इस तरह की सेटिंग्स देखने को मिलेंगी। अपने अकाउंट्स की सेटिंग्स में जाकर आपको जाना है डाटा यूसेज में और वहां से आपको हाई क्वालिटी ऑन कर लेना है ताकि वो कंप्रेस ना करे और आपकी जो हाई क्वालिटी का वीडियो अपलोड हो जाए। बेसिकली इंस्टाग्राम अपनी तरफ से आपका डाटा बचाने के चक्कर में क्या करता है, उसे थोड़ा उसको अपने अकॉर्डिंग कंप्रेस करके और अपने कंपेटिबल बनाकर अपलोड कर देता है, तो उससे भी आपकी थोड़ी क्वालिटी डिग्रेड होती है। साथ ही साथ आपको ये याद रखना है कि अगर आपने कोई वीडियो ऐसी शूट करी है तो उसे ऐसे क्रॉप करके ना दे लें, क्योंकि उससे उसकी वीडियो की क्वालिटी गिर जाएगी, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा मतलब सिक्सटीन बाई नाइन लैंडस्केप में शूट है तो पोर्ट्रेट में उसकी क्वालिटी गिर जाएगी। अगर आपको कोई लैंडस्केप वीडियो ही अपलोड करनी है तो आप उसे स्क्वायर में कन्वर्ट कर लें, वो फार बेटर लगेगी एज कंपेयर टू अगर आप उसे सिक्सटीन बाई नाइन में करेंगे। और साथ ही साथ आप इंस्टाग्राम का कोई भी फिल्टर उस पर यूज ना करें अपलोडिंग के टाइम पर भी, क्योंकि वो भी आपकी वीडियो की क्वालिटी गिरता है। तो ये है मेरी तरफ से दो मेजर पार्ट इस वीडियो के बारे में, जिसे मैंने आपको बताया कि कैसे आप शूट कर सकते हैं और कैसे आप अपलोड कर सकते हैं हाई क्वालिटी वीडियो। और एडिटिंग के लिए जैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि मैं एक वीडियो और बनाऊंगा, तो उसको देखने के लिए आपको इस चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। अगर आपके अभी भी कोई डाउट है तो आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं, मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे मुझे डीएम कर सकते हैं, मैं बहुत जल्दी आपको रिप्लाई कर दूंगा। और अगर आपको इस तरह की वीडियो देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं और भी ट्यूटोरियल्स लेके आऊंगा वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड, रील से रिलेटेड, तो उसके लिए आपको चैनल को तो सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और वैसे मैं अगर आप वीडियो बनाने में बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है तो मैं ऑलरेडी एक वीडियो पोस्ट कर चुका हूँ, जिसमें मैंने बताया है कि आप अपनी वीडियो को कैसे शूट कर सकते हैं, हाई क्वालिटी वीडियो अपने आईफोन से ले सकते हैं। साथ ही साथ मैंने एक वीडियो बनाई है जिसमें मैंने बताया कैसे वीडियो एडिट कर सकते हैं, तो वो भी आप चेक कर लेना अगर आप वीडियो एडिटिंग में इंटरेस्टेड हैं। और साथ ही साथ मैंने फोटो एडिटिंग का भी एक ट्यूटोरियल बनाया, तो वो भी आप देख सकते हैं। और लाइक देते जरूर जाया करो अगर आपको वीडियो पसंद आती है। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, till then stay safe, bye bye. और अगर आपका अभी भी कोई सजेशन है मेरी वीडियो के रिगार्डिंग या आप किसी टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखना, ताकि मुझे पता चले कि आप किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं। तो फिर मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।